Hello friends, welcome back to my channel. In this video we will talk about the osteomalacia. इसे हम rickets भी बोलते हैं। ये मेनली किस में कॉज होता है? एडल्ट और चिल्ड्रन दोनों में ये कॉज होने के चांसेस होते हैं। Now see the introduction. Osteomalacia refer to a marked softening of your bone. Osteomalacia के केस में क्या होता है कि जो हमारे बोन्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, सॉफ्ट होने लगता है। और इस क्या किस वजह से ये कॉज होता है? सीवियर विटामिन डी डिफिशियंसी। अगर जिस भी बच्चे को या एडल्ट को अगर सीवियर विटामिन डी की डिफिशियंसी है, विटामिन डी की उसके बॉडी में नीड जो है वो फुलफिल नहीं हो पा रही है, इस वजह से क्या होता है कि जो बॉडी में जो बोन होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होने लगते हैं और इस कंडीशन को क्या बोलते हैं हम? Osteomalacia बोलते हैं। Osteomalacia can lead to during growth is basically weight bearing of the legs. Osteomalacia mainly किस में कॉज होता है? जो ग्रोथ पीरियड के जो चिल्ड्रन होते हैं ये उनमें देखने को मिलता है। और जब हमारे लेग्स में क्या होता है कि जब वेट बियरिंग होता है, जब उसमें क्या होता है कि जब उसमें मसल्स का फॉर्मेशन होने लगता है और जो उसकी बोन की डेंसिटी है वो बढ़ती है, फैलती है, तो इस वजह से क्या होता है कि बोन में विटामिन डी के डिफिशियंसी होने की वजह से वो सही तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाते हैं और वो सॉफ्ट होने सॉफ्ट होते हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होने लगते हैं और इस वजह से वो फ्रैक्चर जल्दी होते हैं। इस कंडीशन को हम osteomalacia या rickets बोलते हैं। Now see the definition. Osteomalacia is a condition in adult or children in which bone become soft and deformed because there doesn't enough calcium and phosphorus. जो हमारे बोन होते हैं वो क्या होते हैं कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होने लगते हैं और डिफॉर्म्ड होने लगते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, है कि जो हमारे बोन की डेंसिटी बहुत ही वीक होती है और वो जल्दी से ब्रेक हो जाते हैं किसी भी तरीके की इंजरी होती है तो। और ये किस वजह से होता है? जब हमारे जो बोन होते हैं वो उनको सही तरीके से जो कैल्शियम और फास्फोरस की नीड होती है वो सही तरीके से उनको नहीं मिल पाता है। इस वजह से क्या होता है कि osteomalacia rickets का कंडीशन लीड होता है। Now see the causes. Causes में क्या है? इनसफिशिएंट सनलाइट एक्सपोजर। इसमें क्या होता है कि जो पर्सन बहुत ही कम सन के एक्सपोज़र में आते हैं और जिसको अगर वो सन के एक्सपोज में आ रहे हैं, सन के कांटेक्ट में आ रहे हैं, तो वो उनको हार्म पहुंचाते हैं, उनके बॉडी में सही तरीके से विटामिन डी का एब्जॉर्प्शन नहीं होता है। इस कंडीशन में क्या होता है कि osteomalacia का कंडीशन लीड होता है। नेक्स्ट है इनसफिशिएंट न्यूट्रिशन क्वांटिटी और फॉल्टी मेटाबॉलिज्म Vitamin D and phosphorus. इसमें क्या होगा कि जिस भी पर्सन को न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी है उनको सही तरीके से प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है। अगर वो मदर प्रेग्नेंट है तो उनको सही तरीके से न्यूट्रिशन नहीं मिलता है, जिसकी वजह से उनके जो होने वाली बेबी होती है उनको osteomalacia का कंडीशन लीड होने के चांसेस होते हैं। और क्या है कि जो फॉल्टी मेटाबॉलिज्म, जो हमारे मेटाबॉलिज्म प्रोसेस होता है हमारे इंटेस्टाइन में, वो सही तरीके से नहीं होता है, जिसकी वजह से विटामिन डी और फास्फोरस का अब्जॉर्प्शन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है, प्रॉपर नहीं होता। इस वजह से क्या होता है कि osteomalacia rickets होने के चांसेस हो सकते हैं। नेक्स्ट है रीनल ट्यूब्यूलर एसिडोसिस। इसमें क्या होगा, जो हमारे किडनी में और हमारे क्या नेफ्रॉन में बहुत ही ज़्यादा एसिडोसिस, मतलब too many protons in blood, जो हमारे ब्लड में क्या होता है कि हमारे किडनी और नेफ्रॉन जो ब्लड का फ़िल्टर करती है तो वो प्रॉपर फ़िल्टर नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा प्रोटॉन आयन हमारे ब्लड में प्रेजेंट होते हैं। इस वजह से भी क्या होता है कि osteomalacia होते हैं। माल न्यूट्रिशन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, जब वुमेन प्रेग्नेंट होती है तो उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है, इस वजह से क्या होता है कि osteomalacia उनके बेबी को होने के चांसेस होते हैं। नेक्स्ट है माल एब्जॉर्प्शन सिंड्रोम। माल एब्जॉर्प्शन के केस में क्या होगा कि अगर हमारे बॉडी में प्रॉपर जो न्यूट्रिशन की नीड होती है वो एब्जॉर्ब नहीं होगी, तो इस कंडीशन में जो हमारे इंटेस्टाइन होंगे, स्मॉल इंटेस्टाइन, उसमें इन्फेक्शन क्या होगा, लीड होने लगेगा, इन्फेक्शन कॉज होगा और इसको हम माल एब्जॉर्प्शन सिंड्रोम बोलते हैं। ये osteomalacia के केस में होता है। नेक्स्ट है क्रॉनिक रीनल फेलियर। अगर क्या होगा कि जो हमारे रीनल होते हैं वो सही तरीके से ब्लड का फ़िल्टर नहीं कर पाएंगे, तो इस केस में क्या होगा कि जो हमारा रीनल है वो फेलियर हो जाएगा, फेल हो जाएगा, वो प्रॉपर उसका वर्क नहीं होगा। इस वजह से भी क्या होगा कि osteomalacia का कंडीशन लीड होगा। Now see the pathophysiology. सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि जो हम क्या करते हैं, विटामिन डी का इनसफिशिएंट इंटेक करते हैं, प्रॉपर विटामिन डी का इंटेक नहीं करते हैं, तो इसकी वजह से क्या होगा, interfere with normal mineralization of bone. जो हमारे ऑर्गेनिक बोन मैट्रिक्स होते हैं उसमें क्या होता है कि हाईली अमाउंट में जो फास्फोरस कैल्शियम के जो एब्जॉर्प्शन होता है हाईली अमाउंट में हमारे बोन में होता है। लेकिन इस केस में क्या होगा कि जब प्रॉपर विटामिन डी का इंटेक नहीं करेंगे तो जो नॉर्मल मिनरलाइजेशन का प्रोसेस है वो प्रॉपर नहीं होगा, उसमें इंटरफेयर क्रिएट होगा। इसकी वजह से क्या होगा, Failure और इनसफिशिएंट कैल्सिफिकेशन ऑफ बोन। हमारे बॉडी में अगर प्रॉपर विटामिन डी का एब्जॉर्प्शन नहीं होगा हमारे बोन में, तो इस वजह से क्या होता है, जो हमारे बोन होंगे उसके जो सराउंडिंग एरिया में जो बोन टिश्यू होंगे, बॉडी टिश्यू होंगे, उसमें क्या होगा कि कैल्शियम का एक्यूमुलेशन होने लगेगा, क्योंकि वो हमारे बोन में प्रॉपर एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है। इसकी वजह से क्या होगा कि वो वहाँ पे एक्यूमुलेट होगा और इस वजह से क्या होता है कि जो हमारे बोन होते हैं वो सॉफ्ट होने लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा वो उसकी जो बोन डेंसिटी होती है वो बहुत ही वीक होते हैं। और किसी तरीके से भी अगर फ्रैक्चर के केस होते हैं तो हमारा बोन क्या होता है कि फ्रैक्चर हो जाता है। अगर कोई भी इंजुरी का केस होता है तो हमारा बोन फ्रैक्चर हो जाता है। Now see the sign and symptoms. तो पहला है back pain caused by fracture और कोलैप्स वर्टिब्रा। अगर प्रॉपर विटामिन डी का एब्जॉर्प्शन नहीं होगा हमारे बोन में और जो फास्फोरस और कैल्शियम है वो प्रॉपर एब्जॉर्ब नहीं होंगे तो जो हमारे बोन की डेंसिटी कम होगी और इसकी वजह से जो हमारे वर्टिब्रा है वो क्या होंगे, कोलैप्स होंगे और इजीली फ्रैक्चर होंगे। इस वजह से क्या होगा कि सीवियर बैक पेन होगा। Loss of height over time, अगर हमारे बोन ही नहीं डेवलप होंगे तो हाइट भी लॉस होने लगेगी। ग्रोथ एज के जो चाइल्ड होते हैं जिनका ग्रोथ होते रहता है, अगर उनको osteomalacia का कंडीशन लीड होता है तो उनको क्या होगा कि उनका जो बोन डेंसिटी है वो वीक होगा और इसकी वजह से क्या होगा कि उनकी हाइट नहीं बढ़ेगी। अब bone fracture that occur much more easily than expected, जो बोन फ्रैक्चर होगा वो बहुत ही जल्दी बोन क्या होगा कि फ्रैक्चर हो जाएगा, इजीली वो ब्रेक हो जाएगा। काइपोसिस का कंडीशन लीड होगा। लो बोन डेंसिटी, जैसा कि मैंने बताया कि जो बोन डेंसिटी है वो बहुत ही वीक होने लगेगी। Now see the diagnostic measure. हम क्या क्या डायग्नोस्टिक टेस्ट कर सकते हैं जिससे हम osteomalacia का कंडीशन पता लगा सकते हैं। तो फर्स्ट हम क्या करेंगे, हिस्ट्री कलेक्शन करेंगे पेशेंट का या उनकी मदर का, क्योंकि अगर उनकी मदर माल एब्जॉर्प्शन के केस में आती हैं तो इस वजह से भी क्या होगा कि उनकी जो बेबीज़ होंगे वो osteomalacia का उनको डिसऑर्डर क्रिएट हो सकता है। हम फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे। फिजिकल एग्जामिनेशन से हमें इजीली पता लग जाएगा कि वो पेशेंट क्या है कि osteomalacia का उनको कंडीशन लीड हो चुका है। ब्लड स्टडी करेंगे। हम ब्लड टेस्ट में क्या क्या कर सकते हैं, जो कैल्शियम और फास्फोरस लेवल है ब्लड में वो हम चेक करेंगे, क्योंकि अगर बोन सही तरीके से कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन नहीं कर रही है तो हमारे ब्लड में इसका अमाउंट इंक्रीज़ हो जाएगा। Lack of vitamin D absorption, और हम क्या चेक करेंगे इसमें कि विटामिन डी का प्रॉपर एब्जॉर्प्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है। हम क्या करेंगे, एक्सरे करेंगे, एमआरआई स्कैन करेंगे, इससे बोन की जो भी कंडीशन है वो हम पता लगा सकते हैं।
Now see the treatment. हम osteomalacia के कंडीशन को ट्रीट कैसे करते हैं? तो फर्स्ट है हार्मोन थेरेपी एस्ट्रोजन। अगर मदर प्रेग्नेंट है और उनके बॉडी में एस्ट्रोजन का जो अमाउंट है, सेक्स हार्मोन का जो अमाउंट है वो बहुत ही डिक्रीज़ है, वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, तो हम उनको एस्ट्रोजन थेरेपी प्रोवाइड करेंगे जिससे कि उनके बॉडी में प्रॉपर हार्मोनल सर्कुलेट हो और जो उनकी बेबी है उनको osteomalacia का कंडीशन लीड नहीं हो। Prescription medication selective estrogen receptor modulator. हम क्या करेंगे कि सेलेक्टिव एस्ट्रोजन रिसेप्टर प्रोवाइड करेंगे ताकि जो उनका एस्ट्रोजन हार्मोन है वो एक्टिवेट हो और वो प्रॉपर वर्क करे। कैल्शियम एंड विटामिन सप्लीमेंट। हम क्या करेंगे कि अगर मदर प्रेग्नेंट है या किसी जिसको osteomalacia का साइन एंड symptoms शो हो रहे हैं तो हम उनको क्या करेंगे, calcium and vitamin D supplement provide करेंगे। Proper nutrition and exercise of the patient. हम पेशेंट को बोलेंगे प्रॉपर न्यूट्रिशन इंटेक करने के लिए और डेली एक्सरसाइज करने के लिए। एस्ट्रोजन एंड बोन प्रोटेक्शन। हम इसमें क्या करते हैं कि जो हमारे एस्ट्रोजन होते हैं वो हमारे बोन को हेल्थी बनाए रखते हैं, तो हम एस्ट्रोजन का प्रोटेक्ट करेंगे कि देखेंगे उनको प्रॉपर वर्क हो रहा है या नहीं हो रहा है, ताकि जो हमारा बोन है उसमें osteomalacia का कंडीशन लीड ना हो और वो जल्दी से ब्रेक नहीं हो। Now see the prevention. Do exercise such as walking, running, skipping rope, jogging regularly. हमें डेली एक्सरसाइज करना है। इससे क्या होती है कि हमारी जो बोन डेंसिटी होती है वो स्ट्रांग होती है। Add soya in diet. Plant estrogen found in a soya help to maintain bone density and reduce the risk of fracture. जो सोया डाइट होती है, जो सोया बीन्स होते हैं, हम उनको क्या करते हैं कि अपने डाइट में उनको डेली लेना है, जिससे कि जो बोन डेंसिटी अगर वीक हो रही है तो वो बोन डेंसिटी वीक नहीं होगी और हमारे बोन फ्रैक्चर होने के चांसेस रिड्यूस होंगे। Avoid smoking, it can reduce the level of estrogen and increase bone loss. जब मदर प्रेग्नेंट होती है तो उनको हमें एडवाइस देना है कि वो स्मोकिंग ना करें, या जो भी पर्सन को osteomalacia का कंडीशन लीड हो रहा है उनको हम बोलेंगे कि वो स्मोकिंग ना करें। इसकी वजह से क्या होता है, स्मोकिंग करने की वजह से जो एस्ट्रोजन लेवल है वो डिक्रीज़ होने लगता है। अवॉइड एक्सेसिव अल्कोहल। हमें एक्सेसिव अल्कोहल इंटेक करते हैं जो पेशेंट, उनको हमें मना करना है कि एक्सेसिव अमाउंट में अल्कोहल इंटेक ना करें। Avoid caffeine which is very harmful. जो कैफीन्स होते हैं लाइक चाय, कॉफ़ी, हमें इन्हें अवॉइड करना है क्योंकि ये हमारे जो एस्ट्रोजन लेवल है ये इनको डिक्रीज़ करते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। Now see the nursing management. Assess the condition. हमें पेशेंट के कंडीशन को ऑब्जर्व करना है, असेस करना है। क्लोजली मॉनिटर दी वेट। जो पेशेंट का वेट है हमें उन्हें मॉनिटर करते रहना है क्योंकि बोन डेंसिटी वीक होने की वजह से वेट बहुत ही ज़्यादा लॉस होता है।
Advise the patient for daily activities. हमें पेशेंट को एडवाइस कर देना है कि वो डेली एक्सरसाइज योगा करे। Advise to avoid hard activities. अगर जो osteomalacia का कंडीशन लीड हो चुका है तो हमें पेशेंट को एडवाइस करना है कि वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड एक्टिविटीज़ ना करें। प्रोवाइड न्यूट्रिशनल डाइट, हमें उन्हें विटामिन डी न्यूट्रिशनल डाइट देना है जिससे कि उनका जो बोन डेंसिटी वीक हो रहा था और जो कैल्शियम फास्फोरस का सही तरीके से एब्जॉर्प्शन ना हो रहा था वो सही प्रॉपर एब्जॉर्प्शन हो सके। इस तरीके से हम osteomalacia के कंडीशन को ट्रीट कर सकते हैं।